कोरोना वाइरस के कारण पुरे विश्व में तराही मची हुई है। भारत में वाइरस के कारण दूसरी मौत हो गई है। अजबार ये मौत दिल्ली में हुई है। इसके पहले करनाटक में एक व्यक्ति के मौत हुई थी। कर राजियों के सरकार ने वाइरस से बचने के लिए स्कूल कॉलेज थीटर और मॉल बंद कर दिये हैं इसके साथ ही कहा गया है कि भीड़ वाले इलाकों से दूर रहे और एक साथ कई लोग इखटा नहों भारत में मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है जिस महिला की मौत हुई है कोरोना वाइरस के कारण उनकी उम् देश दौरे से लोटा था और वह भी कोरोना से संक्रमित है भारत में कोरोना वाइरस के कुल उननवे मामले सामने आ चुके हैं इन मामलों में दिल्ली में कोरोना वाइरस के 6 मामले हरियाना में 17 केरल में 22 राजिस्थान में 3 तिलंगाना में 1 और उत्रप्रदेश में 11 लद विश्व में मौतों की बात करें तो सबसे ज्यादा मौत चीन में हुई है, इसके बाद इटली में इटली में वारेस से संक्रमित शुक्रवार को 200 लोगों की मौत हो गई आधिकारिक आंकडों के नुसार देश में इससे एक दिन में होने वाली मौतों की यह सरवाधिक संख्या है वायरस के प्रकोप के कारण शुक्रवार को त्रिपूरा में अखोरा चौकी के जरिये भारत आरहे करीब 40-45 बांगला देशियों को बुखार खांसी और सांस लेने में कठनाई होने जैसी समस्या पाये जाने के बाद उन्हें सीमा से वापस भीज दिया गया यानि भारत सरकार और विश्व के सभी देश अब कोरोना से लड़ने के लिए सारी सावधानी बरत रहे है विदेशियों को भारत में या अन्य देशों में नहीं जाने दिया जा रहा है हमारी भारत सरकार ने 15 अप्रेल तक विदेशियों की एंट्री पर बैन लगा दिया ह इस रपोर्ट में इतना ही था ऐसे ही वीडियोज की जानकारी के लिए बने रहे हैं न्यूस थींग के साथ Thank you